पूरे महराष्ट में करीब 6,000 से भी ज्यादा संख्या में जरसल बेरोजगारी भत्ता और वेतन बढ़ाने की मांग इस तरह की अन्य मांगों को लेकर ये तमाम डॉक्टर हर्ताल पर शामिल हैं और इसी हर्ताल की वज़े से मरीजों पर भी काफी असर पढ़ रहा है बेसिक है और सरकार को उनकी मांगों को पूरा करना चाहिए हमने अभी जो यह स्ट्राइक रखी है जो भी हमारी डिमांड्स है लेकिन हमने इस बात का धियान रखा है कि emergency कोई भी जो सुविदा है वो बन नहीं करेंगे और patients को किसी भी तरीकी की कोई भी तकलीफ नहीं होगी इसमें या उनका कोई भी नुकसान नहीं होगा लेकिन हमारी जो demands हो उस पे भी ध्यान दिया जाए सारे resident doctor's strike पे है लेकिन emergency सेवा कभी अभी बन नहीं होगी हम उनका ध्यान रखेंगे और सारे patients को उनका जो भी है problem वो solve होगा लेकिन हमारी जो demands है वो है कि जितने doctors हमको लग रहे है manpower जितना हमको चाहिए उतना अभी available नहीं है patient load और जो doctor का ratio है वो यहाँ पे equal नहीं है जितना होना चाहिए प्लस जितना काम हम यहाँ पे कर रहे है बाकिया hospital में भी resident doctor उतना ही करते है जितना हम यहाँ पे काम कर रहे है 24 hours duty, night duty, everything तो उतना हमें भी जो मोबदला है वो मिलना चाहिए जितना हमारा काम है उसके हिसाब से हमें पे जो मिलता है वो मिलना चाहिए तीसरा यहाँ पर resources कम है, doctors कम है उनका जो पद है वो भरा जाना चाहिए, SRS का और lecturers का और भरने के बाद जो hostels हमें प्रवाइड के जाते वसिती घुरुवा, अगर भर भी रहे तो उस पर भी ध्यान दिया चाहिए उसके भी यहाँ पर सुविदाय अच्छी होनी चाहिए हमारी प्रमुक्डिमान यह है और दूसरा COVID-19 में जो पहले काम कर चुके है 2020 और 2021 में उनका जो रुनानूबंध है वो अभी तक नहीं हुआ है next COVID-19 वे आने वाली है अगर पहले का ही नहीं हुआ तो अगर कुछ काम कर रहे हैं तो बदले में भी उन्हें कुछ मिले कि दो वांगनी आपकी और कितने डॉक्टर इसमें शामिले खिलाल और क्या आपकी डिमांड रही है आपके माधियम से मैं ठानी की जंता और यह जहां तक भी जाएगी यह बात पहुचाना चाहता हूँ कि हम जो यह अपनी स्ट्राइक कर रहे है जो हमारा संप है इसका किसी भी तरीके से गलत मतलब ना निकला जाए हम हमारा जो संप है अभी आप देखेंगे आप सब समझदार हो गया है डिजिटल मेडिया का टाइम है इस टाइम से आप देख सकते हैं कि एक कितने पेशन पर कितना डॉक्टर होनी चाहिए यहां सिविल हॉस्पिटल का भी अभी रिनोवेशन में गया है तो पूरा का पूरा वर्कलोड पूरे ठाने जीले का वर्कलोड आपको अगर यह जानकारी नहीं तो मैं बताना चाहूंगा कि शाहपूर, वाड़ा, अंबरनाथ, बदलापूर, मुम्रा, भिवंडी, कलवा यह सारी जगे की पॉपुलेशन जो है जो मेजर पॉपुलेशन है वो सब यहां पर आने वाली है तो अब इन सारी चीजों को लेगे यह सही टाइम नहीं था, बस यह चीज थी कि देड़ साल से पाठ पुरावा करते करते बहुत बार कई अलग-अलग लेवल पे अलग-अलग अधिकारियों से मिलकर बातचीत हुई है सब कुछ हुआ है और उसमें कुछ भी हम यह उमीद करते हैं कि सारे अधिकारी जो इस से संबंदित हैं वो इस बात को सुनेंगे और हमारी मांगों को जल्दी से जल्दी पूरा करने के कोशिश करेंगे दूसरी बात रही कि क्या-क्या किस-किस तरह की चीज़ें अगर आप देखेंगे तो बहुत ही बेसिक्स है बहुत ही जरूरी है हर एक चीज जो चीज़े जब होती है यहां जितने भी लोग है आप जितने भी आते हैं पहले तो दस साल का पढ़ाई करने के बाद अभी MD में पी जी में अब यहां पर आते तो हमारे घर का जम्मेदारी बहुत सारी चीज़े रहती है जितने लोग भी आप यहां देखेंगे सब ने जो एक्जाम होता है वो क्वालिफाई किये सब लोवर मिडिल क्लास और ऐसी फैमिली से बिलॉग करते हैं जहां पर घर की जिम्मेदारी समालने क बहुत एक तरह से पूरा लोड रहता है यह सारी चीज़े देखके तो जो मिनिममम हमारी रिक्वार्मेंट है कि अगर बाकी महाराष्टा में महाराष्टा शार्षन में ही अगर बोला है कि सारे निवासी डॉक्र को 76,000 रुपए मिलने चाहिए 14,000 रुपए जो मिलना चाह अगर बाख जसी सारी है चेज़व को सारी चीज़े हो रही है फिछले साल से लेके मैं आपको उदारत दूगा COVID-19 की सब जबिए मिल चुकी है। अभी तक ठाने मानगर पालिका में उस चीज को इंप्लिम्मेंट नहीं किया गया है। अभी तक 81 डॉक्टर्स हैं जिनको वह 12,000 की राकम नहीं मिली है वह 12,000 की राकम हम अपने फायदे पार्टी करने के लिए में वह हमारा फीस, ट्यूशन फीस हमें जमा करनी है आप बताएए पढ़ा ही नहीं तो ट्यूशन फीस क्यों किस बात की तो उसी को ध्यान में रखते हैं महारा श्राशन ने वह किया उसके लिए हम अभार व्यक्त करते हैं झाल झाल